Hello traders and welcome back to my channel. So my dear traders, जैसे कि आपने इस वीडियो का टाइटल पढ़ लिया होगा, इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करने वाला हूँ कैसे आप delta exchange, जो कि हमारा Cyrpto Trading प्लेटफॉर्म है, इस प्लेटफॉर्म पे स्टेप बाय स्टेप कैसे आप यहाँ पे फंड्स को डिपॉजिट कर सकते हैं। आप में से काफ़ी लोग ऐसे हैं जिन्होंने डेल्टा के ऊपर अकाउंट ओपन कर लिया है, बट उनको कहीं ना कहीं एक चैलेंज आ रहा है किस चीज़ में, फंड्स को ऐड करने पे, जो कि बहुत ही ईजी प्रोसेस है। आपको सिंपली क्या करना है, सबसे पहली चीज़ डेल्टा का अकाउंट आपको अपना लॉगिन कर लेना है। अगर आपने अभी तक अकाउंट क्रिएट नहीं किया है delta exchange पे, तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक पे, फर्स्ट लिंक पे क्लिक करेंगे। सो उस लिंक पे क्लिक करने के बाद साइन अप कर सकते हैं आप अपना अकाउंट। अकाउंट रजिस्टर करने के बाद आपको सिंपली, जैसे मेरा ये होम पेज नज़र आ रहा है, ये मार्केट्स वाला पेज है जहाँ पे ये आपको डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे स्ट्राइक प्राइसेस नज़र आ रहे होंगे, वॉच लिस्ट नज़र आ रही होगी, ये ऐसा, ठीक है, ऑप्शंस, फ्यूचर्स, स्प्रेड्स। सो ये डेल्टा का होम पेज अगर आपको क्लिक फाइंड करना है तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे हम होम पेज के ऊपर यहाँ पे, तो ये डेल्टा का होम पेज आ जाएगा। अब हमें करना क्या है यहाँ पे, हमें सिंपली डिपॉजिट करना है। आपने एक नया अकाउंट रजिस्टर किया, अकाउंट रजिस्टर करने के बाद आपको ट्रेड करने के लिए यहाँ पे फंड्स की रिक्वायरमेंट होगी। अब फंड्स के रिक्वायरमेंट के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखो ऊपर टॉप मोस्ट राइट साइड पे यहाँ पे डिपॉजिट एंड बाय का ऑप्शन लिखा रहा है। मैं आपको यहाँ पे एरो मार्क करके दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे ऊपर, ठीक है, इधर यहाँ पे ऊपर आपको ये जो दिख रहा है डिपॉजिट एंड बाय, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है, डिपॉजिट एंड बाय पे। ये मैंने इस पर क्लिक किया, ठीक है। क्लिक करने के बाद देखो ऐसा एक पेज ओपन होगा। इस पेज पे यहाँ पे सबसे ऊपर देखो टॉप मोस्ट पॉइंट पे आपको दो ऑप्शंस गिवन होंगे। क्या ऑप्शंस है कि या तो आप क्या कर सकते हो, buy crypto using I N R, I N R मतलब इंडियन करेंसी जो है हमारा, उसको यूज़ करके हम ये क्रिप्टो बाय कर सकते हैं, या फिर हम डिपॉजिट क्रिप्टो, यानी कि आपके पास usdt या बीटीसी या जो भी अदर क्रिप्टोज है वो किसी वॉलेट में पड़े, ठीक है, किसी अदर प्लेटफॉर्म पे किसी वॉलेट पे पड़े, तो आप उसको यहाँ पे डिपॉजिट भी कर सकते हो, ट्रांसफ़र भी कर सकते हो, ठीक है। अब हम यहाँ पे कौन सा स्टेप अभी सीखने वाले हैं कि हम किसी वॉलेट में पैसा या कोई क्रिप्टो कैरी नहीं कर रहे हैं, हमें I N R deposit करना है। तो हम सिंपली इधर ये जो बाय क्रिप्टो यूजिंग INR है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे सिलेक्ट कॉइन, सिलेक्ट कॉइन पे आपको बाय डिफ़ॉल्ट usdt ही रहने देना है क्योंकि हम usdt ही ऐड कर रहे हैं। अब यहाँ पे you have to enter the price in INR, यानी कि आप कितना अमाउंट यहाँ पे जो है डिपॉजिट करना चाहते हैं। अभी देखो मैं आपको पहले अपना यहाँ पे अकाउंट बैलेंस दिखाऊं। सो आप देखो यहाँ पे ऊपर मैंने क्लिक किया, सो आपको क्या दिख रहा है, दैट अकाउंट इक्विटी. अभी मेरे अकाउंट में लगभग लगभग 6645 usdt जो है अवेलेबल है, ठीक है, 6645 usdt ये अवेलेबल है। सो हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे अगर हम 5000 का फंड ऐड करते हैं, 5000 INR, सो ये बता रहा है 1 USDT is equals to 90 rupees के आसपास। ये usdt के प्राइसेस फ्लक्चुएट करते रहते हैं। सो आई सजेस्ट कि आप यहाँ पे एक लमसम अमाउंट इन्वेस्ट कर लो, because USDT and USD, ये जो है usdt का प्राइस जो है ना ग्रेजुअली इंक्रीज करता जा रहा है, ठीक है। इसके भी डिमांड बढ़ी, जैसे यूएस डॉलर महंगा हो रहा है, usdt भी महंगा हो रहा है काफ़ी। आप देखो यूएस डॉलर से भी ज़्यादा एक्सपेंसिव है ये, राइट। सो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे अपना अमाउंट जो है सिलेक्टेड, वो जिस भी अमाउंट को आप डिपॉजिट करना चाहते हैं, फाइव थाउजेंड, टेन थाउजेंड, आप वो यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड, जो भी अमाउंट है वो आप यहाँ पे एंटर करेंगे। एंड नीचे ये आपको बता रहा है कि you will receive fifty five point fifty four U S D T, ठीक है। आपको बता रहा है लगभग पचपन फिफ्टी फाइव usdt आपको ये ऐड करने से मिलेंगे, ठीक है। सो मैं आपको सजेस्ट करूँगा if you are starting trading with cryptos तो आप बेयर मिनिमम हंड्रेड usdt जो है वो ऐड यहाँ पे कर लो, ठीक है। हंड्रेड usdt आप ऐड करोगे, जैसे कि मैं आप यहाँ पे हंड्रेड usdt ऐड करना चाहता हूँ, अगर टेन थाउजेंड का अमाउंट मैं ऐड करता हूँ तो देखो ये ऑटोमेटिकली अपडेट करके बताएगा कि टेन थाउजेंड के अमाउंट पे मुझे लगभग एक सौ ग्यारह usdt मिलेंगे, ठीक है। So you should start with this bare minimum, आप टेन थाउजेंड से जो है एटलीस्ट स्टार्ट करें। सो हम यहाँ पे देखो टेन थाउजेंड का फंड ही जो है ट्रांसफ़र करते हैं। तो टेन थाउजेंड रुपीज़ हमने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे I have read and agreed जो भी डिस्क्लेमर है इसको आप चेक कर दें, सेलेक्ट कर लें एंड यहाँ पे बाय पे क्लिक कर दें। बाय पे क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पे ये एग्जैक्टली मेरा नेम, मेरा पैन नंबर, आधार, यहाँ पे पैन आधार जो है लिंक्ड होता है। सो ये बता रहा है। सो यहाँ पे मैं इसको एग्री करता हूँ, ठीक है, और यहाँ से ये सबमिट कर देता हूँ। अब देखो सबमिट करने के बाद यहाँ पे वेरी सिंपल ऑप्शन, ठीक है, आप I M P S, N E F T भी कर सकते हैं, बट आजकल सबके पास U P I option available है। तो आप यहाँ पे यू पी आई, जैसे मैंने कोई ऐड नहीं किया हुआ है, आप अपना ऐड न्यू यू पी आई जो है अपना यू पी आई I D डाल के आप उसको यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। So I am adding mine, आप अपना कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये यू पी आई डालने के बाद आप इसको सबमिट कर देंगे। अब ये क्या करेगा, वेरीफाई करेगा। देखो यहाँ पे सक्सेसफुली यू पी आई वेरीफाई कर लिया है इसने। सो अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे गया, ये मैंने अपना यू पी आई सेलेक्ट किया और इसको मैंने प्रोसीड पे कर दिया। यू पी आई सेलेक्ट कर लिया जो मैंने यू पी आई ऐड किया था। अब देखो आपके सामने क्या आ गया, ये एक स्क्रीनर आ गया, ठीक है। सो ये क्या बोल रहा है, open UPI app for selected UPI ID, जो यूपीआई आईडी आपने डाला था, ठीक है, जो भी सपोज आपने फ़ोन पे का डाला है, पेटीएम का डाला है, जो भी डाला है, मैंने यहाँ पे फ़ोन पे का डाल रखा है अपना। सो उस ऐप को ओपन करना है आपको और सिंपली ये जो स्कैनर आपको गिवन है सामने, ये स्कैनर को क्या करना है आपको स्कैन करना है और पेमेंट कर देना है, ठीक है। सो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, अब अपने फ़ोन पे जो अपना मोबाइल पे अपना फ़ोन पे आप जो है यहाँ पे वो ओपन कर रहा हूँ एंड ये मैंने स्क्रीनर ओपन कर दिया है, ठीक है। और ये मैंने स्कैन किया है। स्कैन करते ही मेरे पास मेरे सामने जो मेरे फ़ोन पे एप्लीकेशन पे अमाउंट आ रहा है वो टेन थाउजेंड ही आ रहा है, जो हमने ऑलरेडी यहाँ पे डाला हुआ है, ठीक है। सो ये टेन थाउजेंड अमाउंट हम डाल देते हैं, ठीक है। इसको हम पे पे क्लिक करते हैं, यूपीआई कोड डाल देते हैं और एंटर कर देते हैं।
ठीक है। और जैसे ही मैंने पेमेंट कर दिया है यहाँ पे, ठीक है, पेमेंट करने के बाद what we have to do, यहाँ पे मेड पेमेंट, यानी कि आपने पेमेंट कर दिया है तो आप यहाँ पे मेड पेमेंट पे क्लिक कर दोगे, ठीक है। सो इफ़ ऑल, देखो वेटिंग फॉर पेमेंट कंफर्मेशन, ये आप क्या कर रहा है, आपकी पेमेंट को फेच करने की कोशिश कर रहा है यहाँ से, कहाँ से, जहाँ पे आपने पे किया है। ये देखो पेमेंट रिसीव्ड, इतना ही समय लगता है बस इसमें, पेमेंट रिसीव्ड आ गया। ये now you just sit back and relax, हो गया है डन, हमारा पेमेंट रिसीव हो गया है। अब हम चाहे तो इस वाले, ये देखो ट्रांसफरिंग टोकन, ये क्या करेगा अब, ये अमाउंट को हमारे आईएनआर को कन्वर्ट करके usdt में आपके अकाउंट बैलेंस में ऐड कर देगा। एंड ऐड करने के बाद आप क्या कर सकते हो, देखो transaction successful, it took just one minute, एक मिनट या उससे भी कम का समय यहाँ पे लगा है हमें। सो यहाँ पे ओके कर देते हैं हम इसको, ओके कर दिया है। अब ओके करने के बाद मैं अपना पेज ये वाला एक बार रिफ्रेश कर रहा हूँ, ठीक है। पेज रिफ्रेश करने के बाद देखो जैसे ही मैंने पेज रिफ्रेश किया, नीचे देखो यहाँ पे आपके पास ये आ गया लिखा हुआ that USDT transaction completed of this amount ten thousand INR आपने ऐड किया है। बस ये सिंपल सा प्रोसेस आपको फॉलो करना है और कुछ ही देर में आप देखेंगे यहाँ पे आपका ट्रांजैक्शन स्टेटस जो है कंप्लीटेड आ गया है। सो कुछ ही देर में ये जो फंड्स है आपके अकाउंट में ऊपर आपके वॉलेट में यहाँ पे रिफ्लेक्ट कर जाएंगे, ठीक है। सो आपको सिंपली क्या करना है, ये प्रोसेस फॉलो करके फंड्स ऐड करने हैं। जैसे ही आपके अकाउंट में वो फंड्स रिफ्लेक्ट करेंगे आप यहाँ पे तुरंत अपना जो ट्रेडिंग है वो करना स्टार्ट कर सकते हैं, right. So it's as simple as that. So अब आपको क्या करना है, फटाफट से नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है, आप जाओ डेल्टा पे अकाउंट रजिस्टर करो। साइन अप करने के बाद simply you have to click on this deposit and buy, buy crypto using INR, USDT selected रहने देना, जो भी अमाउंट आपको डालना है, जैसे मैं आपको बोला if you can start with bare minimum of ten thousand, आप टेन थाउजेंड सेलेक्ट कर सकते हो। लगभग एक सौ ग्यारह usdt मुझे मिले हैं, यहाँ पे आपको दिख रहा है, ठीक है। अभी देखो ये प्राइस चेंज होते रहते हैं, फ्लक्चुएट। अभी देखो जो हमने लिया था वो नाइन्टी पॉइंट समथिंग था, अब एटी नाइन पॉइंट नाइन आ गया, राइट। सो ये फ्लक्चुएशंस होती रहेंगी। एट प्रेजेंट आपको एकदम कोई बड़ा ड्रास्टिक चेंज करने को नहीं मिलेगा, थोड़ा सा ही चेंज ही मिलेगा। अब यहाँ पे डिपॉजिट करने के बाद देखो it may take thirty minutes to reflect in your Delta wallet, ठीक है। सो यहाँ पे ना ये अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी से थर्टी मिनट्स लेता है, ऑल्दो इसने यहाँ पे दिखा दिया ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो गया, बट आपके वॉलेट में यहाँ पे टोटल में अमाउंट ऐड होने में it can take up to thirty minutes. So जब तक आप आराम से रिलैक्स करें, अपना के वाई सी वगैरह अपडेट कर लें। के वाई सी अपडेट करने का प्रोसेस भी बिल्कुल सिंपल है, आपको अपना पैन और आधार डिटेल जो है वो अपडेट करना होगा इसमें। So each and everything is safe and secure, so you can simply do this and start trading in Delta, right. So बाकी अगर कोई भी डाउट होगा आपको इससे रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। I will be more than happy to reply back. So that is all for this video. मिलेंगे आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, tata bye and जय श्री राम।